हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में stet exam 2024 के लिए pedagogy एंड other skill से 50 प्रश्न देखेंगे, जो दोस्तों आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, कक्षा कक्ष में बैठक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों कक्षा कक्ष में बैठक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? आपके ऑप्शन में दिया गया है, कक्षा कक्ष में कराई जा रही गतिविधियों के अनुरूप रोज एक जैसी होनी चाहिए, एक ही लाइन में बच्चों को बैठाना चाहिए, इस प्रकार से हो कि वे एक दूसरे से बातचीत न कर सकें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कक्षा कक्ष में कराई जा रही गतिविधियों के अनुरूप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, गिलफोर्ड ने अपने बुद्धि सिद्धांत में कुल कितने कारक बताए हैं? तो दोस्तों बताना है कि गिलफोर्ड ने अपनी अपने जो है बुद्धि सिद्धांत में कुल जो है कितने कारक बताए हैं। आपके ऑप्शन में दिया गया है 200, 300, 150, 100। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 150। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा संवेग बालकों में सर्वाधिक अक्षमता तथा असुरक्षा उत्पन्न करता है? तो दोस्तों कौन सा जो है संवेग बालकों में सर्वाधिक अक्षमता तथा असुरक्षा उत्पन्न करता है? आपके ऑप्शन में दिया गया है स्नेह, क्रोध, भय, ईर्ष्या। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा भय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहला असहयोग आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया था? तो दोस्तों बताना कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहला असहयोग आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया था। ऑप्शन में दिया गया है 1917, 1918, 1920, 1928। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1920। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया गया था? तो आज़ाद हिंद फौज जो है दिवस जो है किस तिथि को मनाया गया था? ऑप्शन में दिया गया है 11 नवंबर 1945, 12 नवंबर 1945, 5 नवंबर 1945, 10 नवंबर 1945। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 12 नवंबर 1945 को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, राष्ट्र रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों बताना कि रविंद्रनाथ टैगोर को जो है किस वर्ष नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन में दिया गया है 1911, 1923, 1913, 1941। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1913 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है, वृक्षों की एक पंक्ति में एक वृक्ष दोनों सिरों से पांचवा है, बताएं कि पंक्ति में कुल कितने वृक्ष हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है कि वृक्ष की एक पंक्ति में जो है एक वृक्ष दोनों सिरों से पांचवा है, बताएं कि पंक्ति में कुल कितने वृक्ष हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों सिरों से जो है पांचवा है, ठीक है, यानी इधर से भी पांचवा है और इधर से भी पांचवा है, ठीक है। अब दोस्तों कुल कितने वृक्ष हैं, तो यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, पाँच प्लस पाँच करेंगे और माइनस वन कर देंगे, तो पाँच पाँच दस और माइनस वन करेंगे कितना होगा नौ। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन एक धनराशि पंद्रह वर्षों में मूल राशि की तीन गुना हो जाती है, समान साधारण ब्याज की दर पर मूल राशि कितने वर्षों में स्वयं की पाँच गुना हो जाएगा। तो दोस्तों एक धनराशि जो है पंद्रह वर्षों में मूल राशि की तीन गुना हो जाती है, ठीक है, और समान साधारण ब्याज की दर पर मूल राशि कितने वर्षों में, यानी समय निकालना है कितने वर्षों में स्वयं की पाँच गुना हो जाएगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला याद रखिएगा दोस्तों, एन टू माइनस वन बटा एन वन माइनस वन बराबर टी टू बटा टी वन, ठीक है। अब दोस्तों एन वन एन टू क्या हो गया, तो एन वन तीन गुना लेंगे और एन टू पाँच गुना लेंगे, ठीक है। टी टू निकालना है और टी वन का वैल्यू पंद्रह वर्ष दिया गया है, तो वैल्यू रख देंगे सभी का। तो एन टू पाँच गुना है यानी पाँच माइनस वन करेंगे कितना बच जाएगा चार, और एन वन हो जाएगा तीन गुना, तो तीन माइनस वन करेंगे दो बच गया। अब टी टू निकालना है, टी वन पंद्रह वर्ष दिया गया है, दो दूनी चार कट गया, पंद्रह गुने दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, टी टू बराबर आ जाएगा तीस वर्ष। तो तीस वर्ष इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नौ सेंटीमीटर लंबाई, छः सेंटीमीटर चौड़ाई और छः सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक घनाभ को पिघलाकर तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दिया गया है कि नौ सेंटीमीटर लंबाई, नौ सेंटीमीटर चौड़ाई और छः सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक घनाभ को पिघलाया गया है और तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनाए जाएंगे, तो घन की संख्या निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका फॉर्मूला लगाएंगे एन बराबर एन बराबर घनाभ का आयतन, घनाभ का आयतन लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, यानी नौ गुने छः गुने छः और बटा घन का आयतन, तो घन का आयतन क्या होता है भुजा क्यू, तो भुजा क्यू यानी तीन का क्यू तीन गुने तीन गुने तीन करेंगे, काट देंगे तीन दूनी छः, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, तो तीन गुने दो गुने दो कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा, तो बारह इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों संविधान प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा। ऑप्शन में दिया गया है जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, बी एन राव, महात्मा गांधी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। अब दोस्तों यह जो है प्रस्तावना का प्रस्ताव कब रखा था, तो उन्नीस सौ छियालीस में, ठीक है, उन्नीस सौ छियालीस में रखा था। अब दोस्तों बी भीमराव अंबेडकर की बात करें तो दोस्तों प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है, और बी एन राव जो है संविधान का प्रारंभिक प्रारूप तैयार जो है किया था बी एन राव ने, ठीक है। तो सभी को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, कक्षा में बेहतर अनुशासन रहता है यदि, तो कक्षा में बेहतर अनुशासन रहता है यदि आपके ऑप्शन में दिया गया है कि शिक्षण सामग्री का कारगर उपयोग किया जाए, पाठ्य विषय में खूब मनोरंजन की बातें हो, अध्यापक का व्यक्तित्व प्रभावशाली हो, छात्रों को पता हो कि प्रधानाध्यापक किसी भी समय कक्षा में आने वाले हैं। तो दोस्तों कक्षा में बेहतर अनुशासन रहता है यदि यदि दोस्तों शिक्षण सामग्री का कारागार जो है उपयोग किया जाए, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, शिक्षण एक संबंध है जो विद्यार्थी के विकास में सहायता देता है, यह परिभाषा किसकी है? ऑप्शन में दिया गया है एन एल गेज की, रायबर्न की, क्लार्क की, ब्रूबेकर की। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रायबर्न की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, बंगाल में पागलपंथी आंदोलन का संस्थापक नेता कौन था? तो दोस्तों बताना कि बंगाल में पागलपंथी आंदोलन का संस्थापक नेता कौन था। ऑप्शन में दिया गया है बी वीर सिंह, तीरथ कान्हू, करम शाह। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, करम शाह था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा को कितने देश स्पर्श कर रहे हैं? ऑप्शन में दिया गया है पाँच, छः, सात, चार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन रक्त को रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम की सक्रिय करता है? तो दोस्तों बताना कि कौन सा विटामिन जो है रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम की सक्रिय करता है। ऑप्शन में दिया गया है vitamin C, vitamin K, vitamin B one, vitamin D. तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा विटामिन के, ठीक है। अब दोस्तों विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी रोग होता है। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग होता है, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, वुड वुड्स डिस्पैच किससे संबंधित है? तो वुड्स डिस्पैच जो है किससे संबंधित है संबंधित है? ऑप्शन में दिया गया है शिक्षा सुधार, पुलिस सुधार, प्रशासनिक सुधार, सामाजिक सुधार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा शिक्षा सुधार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है? तो कौन सी जो है प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है? ऑप्शन में दिया गया है कृष्णा, नर्मदा, कावेरी, गोदावरी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नर्मदा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि किसी कूट भाषा में क्रिकेट को इस तरह से लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में फुटबॉल को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो दोस्तों इसको कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले क्रिकेट को चेक करेंगे, ठीक है। तो अगर दोस्तों सी और जेड में देखते हैं तो जेड ए बी सी यानी माइनस तीन करने पर जेड आता है। आर ओ में देखते हैं तो ओ पी क्यू आर यानी इसमें भी माइनस तीन करने पर आ रहा है, आ रहा है, ठीक है। I F में देखेंगे एफ जी एच आई इसमें भी माइनस तीन करने पर आएगा, यानी दोस्तों सभी को माइनस तीन करने पर आ रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार दोस्तों इसको करेंगे फुटबॉल को, तो एफ का अगर माइनस तीन करते हैं तो सी होता है, ठीक है। ओ का देखेंगे माइनस तीन करेंगे तो एल एम एन ओ यानी एल आएगा, फिर ओ का एल आएगा, टी का क्या आएगा तो टी का हो जाएगा दोस्तों क्यू आर एस टी यानी क्यू आएगा। फिर बी का देखेंगे तो वाई जेड ए बी यानी वाई आएगा, ठीक है। फिर ए का देखेंगे तो ए का दोस्तों देखेंगे तो एक्स वाई जेड ए, ठीक है, तो एक्स आ जाएगा। और एल का देखेंगे आई जे के एल यानी माइनस तीन करेंगे तो आई होगा, ठीक है, और फिर एल दिया गया तो आई होगा। तो दोस्तों C L L Q Y X I I option B में दिया गया बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपकी कक्षा में एक बच्चा रोज आपको परेशान करने के लिए अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है, आप क्या करेंगे? ऑप्शन में दिया गया है प्रधानाचार्य से शिकायत करेंगे, उसे डांटेंगे, उससे बातचीत करेंगे, उसके माता पिता से शिकायत करेंगे। तो दोस्तों आपकी कक्षा में जो है एक बच्चा रोज आपको परेशान करने के लिए अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है, तो आप क्या करेंगे? तो उससे बातचीत करेंगे, ठीक है। तो इसका right answer option B C हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? तो पियाजे की जो है कौन सी अवस्था का संबंध जो है अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? ऑप्शन में दिया गया है संवेगी संवेदिका संवेदिकात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है उस विकल्प का चयन कीजिए जो रिक्त स्थान की पूर्ति करके दी गई श्रेणी को पूर्ण करेगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है C D C E F E G H G, इसके बाद क्या आएगा बताना, ठीक है। तो इसको कैसे बनाएंगे? तो अगर दोस्तों सी और ई में देखते हैं तो C D E, C D E यानी प्लस दो करेंगे, ई और जी में देखते हैं तो ई एफ जी इसमें भी प्लस दो, जी के बाद प्लस दो करेंगे तो जी एच आई हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों डी एफ में देखेंगे तो डी ई एफ इसमें भी प्लस दो, एफ एच में भी प्लस दो करेंगे और एच के बाद आएगा जो भी प्लस दो करेंगे तो एच आई जे हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों सी ई में देखेंगे प्लस दो करने पर आ रहा है, ठीक है, और ई जी में भी प्लस दो करेंगे और जी के बाद जो दोस्तों प्लस दो करेंगे तो आई आएगा, जी एच आई, ठीक है। तो आई जे आई ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों एक निश्चित भाषा में कप को दो सौ पंचानवे और केक को चौबीस सौ छिहत्तर के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, तो उसी भाषा में पैक को किस प्रकार कूटबद्ध किया जाएगा?
तो यहाँ पर दोस्तों सी यू पी का दिया गया है, ठीक है, और केक का चौबीस सौ छिहत्तर दिया गया है, तो पैक का निकालना है, ठीक है। तो सभी दोस्तों सभी अक्षर का जो है सामने क्या दिया गया, डिजिट दिया गया है, अंक दिया गया, ठीक है। यानी सी का दिया गया दो, यू का नौ, पी का पाँच, इसी प्रकार दोस्तों सभी का दिया गया है। तो पी का भी करेंगे तो पी का कितना दिया गया इसमें पाँच, तो पी का इसमें पाँच हो जाएगा। ए का कितना हो जाएगा, ए का हो जाएगा चार, सी का कितना है तो सी का दो है, के का कितना है तो के का सात है, ठीक है। तो चौवन सत्ताईस ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों भाषा शिक्षण में वाक्यों को शब्दों से पहले पढ़ाया जाता है, शिक्षण का यह सूत्र आधारित है। तो दोस्तों भाषण शिक्षण में जो है वाक्यों को शब्दों से पहले पढ़ाया जाता है, शिक्षण का यह सूत्र किस पर आधारित है? ऑप्शन में दिया गया गेस्टाल्ट प्रयोगों पर, हल के प्रयोगों पर, आसान से कठिन की ओर, शिक्षण प्रौद्योगिकी के मान्यताओं पर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा गेस्टाल्ट प्रयोगों पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है शिक्षा व्यक्ति की समस्त पूर्णता का विकास है जिसके वह योग्य है, इस कथन को किसने परिभाषित किया? ऑप्शन में दिया गया है फ्रोबेल ने, कांट ने, महात्मा गांधी ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कांट ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की मापक मानक इकाई क्या है? तो दोस्तों ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की मानक इकाई बताना है क्या है। ऑप्शन में दिया गया है metre hertz, newton metre per second. तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी हो जाएगा हर्ट्ज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हड़प्पा कालीन नगरों में से किस नगर की किलेबंदी नहीं की गई थी? तो दोस्तों हड़प्पा कालीन नगरों में से जो है किस नगर की किलेबंदी नहीं की गई थी? ऑप्शन में दिया गया है धौलावीरा, सुतकांगेडोर, कोट दीजी, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी हो जाएगा कोट दीजी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? तो दोस्तों बताना कि भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा जो है किसे माना जाता है। ऑप्शन में दिया गया है पूर्व प्राथमिक कक्षा को, प्ले वे विद्यालय को, घर को, ये सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ए हो जाएगा पूर्व प्राथमिक कक्षा को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दृष्टि दोष से युक्त बच्चों को आकृतियों का ज्ञान देना चाहिए। तो दोस्तों दृष्टि दोष से युक्त बच्चों को आकृतियों का ज्ञान देना चाहिए यानी किसके द्वारा दिया जाना देना चाहिए? ऑप्शन में दिया गया मौखिक व्याख्यान द्वारा, त्रियामी आकृतियों के स्पर्श द्वारा, क्षेत्र भ्रमण द्वारा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा त्रियामी आकृतियों के स्पर्श द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है एक हज़ार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज कितना रुपया होगा?
तो दोस्तों यहाँ पर जो है एक हज़ार रुपया दिया गया है मूलधन, दस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से यानी दर दिया गया है, तीन वर्ष समय दिया गया है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज सी आई बराबर होता है formula P into one plus R बटा सौ पर पावर टी और माइनस पी हो जाएगा। अब वैल्यू रखेंगे तो पी का एक हज़ार है, ठीक है, वन प्लस आर का वैल्यू दस बटा हंड्रेड पर पावर टी कितना है, तीन है, माइनस एक हज़ार हो जाएगा। अब इसी को सोल्व करेंगे, जीरो से जीरो कट गया, यानी एक हज़ार इंटू हो जाएगा दस एक ग्यारह बटा दस के पावर क्यू, यानी क्यू करेंगे ग्यारह का क्यू तेरह सौ इकतीस अब बटा एक हज़ार नीचे हो जाएगा, ठीक है, माइनस एक हज़ार करेंगे। अब एक हज़ार से एक हज़ार कट गया, तेरह सौ इकतीस माइनस एक हज़ार करेंगे तो तीन सौ इकतीस आ जाएगा, तो तीन सौ इकतीस इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन एक वस्तु को छः सौ रुपया बेचने से होने वाला लाभ प्रतिशत का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के बराबर है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? तो दोस्तों यहाँ पर छः सौ रुपये में यानी किसी वस्तु को जो है छः सौ रुपये में बेचने से होने वाले लाभ प्रतिशत का जो है संख्यात्मक मान जो है क्रय मूल्य के बराबर है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह के अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसका आप ट्रिक याद रखिएगा, क्रय मूल्य यानी सी पी बराबर हो जाएगा दस अंडर रूट एक्स, एक्स हो जाएगा प्लस पच्चीस और बाहर पचास माइनस करेंगे, ठीक है। अब इसी पर दोस्तों एक्स का वैल्यू लेंगे तो छः सौ, तो दस अंडर रूट छः सौ यहाँ पर लेंगे और पच्चीस जोड़ेंगे छः सौ पच्चीस हो जाएगा और माइनस पचास। अब छः सौ पच्चीस अगर रूट से बाहर करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो पच्चीस गुने दस करेंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस गुने दस अढ़ाई सौ हो जाएगा, माइनस पचास कितना हो जाएगा दो सौ, यानी दो सौ रुपया इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई है। तो दोस्तों बच्चों की बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान जो है किसके द्वारा की गई है? ऑप्शन में दिया गया कोहलबर्ग द्वारा, एरिक्सन द्वारा, स्किनर द्वारा, पियाजे द्वारा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, पियाजे द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? तो दोस्तों बताना कि पियाजे के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? ऑप्शन में दिया गया है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष तक, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह वर्ष एवं ऊपर तक, संवेदी प्रेरक अवस्था जन्म से दो वर्ष तक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष तक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। तो दोस्तों कोहलबर्ग के अनुसार जो है शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास जो है कैसे कर सकता है? ऑप्शन में दिया गया है कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए, इस पर कठोर निर्देश देकर, धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर, व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। तो दोस्तों शिक्षक को ज्ञान जो होना चाहिए, किसका ज्ञान होना चाहिए? ऑप्शन में दिया गया है अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा अहिंसा का, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए आप कौन सी विधि का चयन करेंगे? ऑप्शन में दिया गया है बच्चों को पढ़कर आने को कहेंगे और प्रश्न पूछेंगे, स्वयं गतिविधि करेंगे तथा बच्चों को बताएंगे, आप गतिविधि में बच्चों को शामिल करेंगे, बच्चों को स्वयं गतिविधि करने के लिए देंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, बच्चों को स्वयं गतिविधि करने के लिए देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कक्षा में छात्रों को अभिप्रेरित किया जा सकता है। ऑप्शन में दिया गया है उनकी सफलता की दर को बढ़ाकर, यदि वे प्रतिभावान है तो उनके मार्ग में रुकावटें खड़ी करके, उनमें प्रतियोगी भावना विकसित करके, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों कक्षा में जो है छात्रों को अभिप्रेरित जो है किया जा सकता है, यानी कैसे किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उनमें प्रतियोगी भावना विकसित करके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है स्किनर का अभिप्रेरण सिद्धांत आधारित है। तो दोस्तों स्किनर का अभिप्रेरण सिद्धांत जो है किस पर आधारित है? ऑप्शन में दिया गया है बाह्य स्पष्ट व्यवहारों पर जो कि पुनर्बलन देकर परिवर्तित किए जाते हैं, इच्छित व्यवहार की पहचान पर, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन मानव विकास का सही क्रम है? तो दोस्तों बताना कि इनमें से कौन जो है मानव विकास का सही क्रम है। ऑप्शन में दिया गया शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। सी ऑप्शन में दिया गया बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, शैशवावस्था। और डी ऑप्शन में दिया गया बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। तो दोस्तों मानव विकास का सही क्रम बताना है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम किस वर्ष लागू किया गया था? तो दोस्तों बताना कि जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम किस वर्ष लागू किया गया था। ऑप्शन में दिया गया उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन दोस्तों, प्याजे मुख्यतः किसके क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं? तो दोस्तों बताना कि प्याजे मुख्यतः जो किस क्षेत्र में जो है योगदान के लिए जाने जाते हैं। ऑप्शन में दिया गया है भाषा विकास, संज्ञानात्मक विकास, नैतिक विकास, सामाजिक विकास। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस जो है कब मनाया जाता है? ऑप्शन में दिया गया पाँच जून को, दस मार्च को, पंद्रह अप्रैल को, बीस अगस्त को। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा पाँच जून को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, आपके विचार में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक है। तो दोस्तों बताना कि आपके विचार में जो है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक क्या है। ऑप्शन में दिया गया है शिक्षण, कक्षा वातावरण, शिक्षार्थी, अधिगम सामग्री। तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, शिक्षार्थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन, शिक्षा तीन स्तंभीय प्रक्रिया कही जाती है जिसके दो स्तंभ है अध्यापक और शिष्य। तो तीसरा स्तंभ कौन सा है? यानी दोस्तों शिक्षा जो है तीन स्तंभीय प्रक्रिया कही जाती है जिसमें दो स्तंभ दिया गया अध्यापक और शिष्य। तो तीसरा स्तंभ बताना है कौन सा होगा। ऑप्शन में दिया गया है पाठचर्या, शिक्षण तकनीक, पर्यावरण, प्रशासन। तो दोस्तों तीसरा स्तंभ जो है पाठचर्या है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन, डिसलेक्सिया से क्या आशय है? तो डिसलेक्सिया से क्या आशय है? ऑप्शन में दिया गया है बच्चों में पठन विकार, संख्याएं कैसी लिखी जाती है यह समझने में समस्या का सामना करना, सूक्ष्म गत्यात्मक कौशलों के संचालन में समस्या, शिक्षार्थियों में एक समझ विकार। तो दोस्तों डिस डिसलेक्सिया जो है बच्चों में पठन विकार से आशय है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों, समाजीकरण प्रक्रिया के प्रारंभ होने की अवस्था है। तो सामाजिकरण प्रक्रिया के प्रारंभ होने की अवस्था जो है कौन सी अवस्था है? ऑप्शन में दिया गया है शैशवावस्था, वृद्धावस्था, बाल्यावस्था, युवावस्था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, शैशवावस्था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है मानसिक अवस्था सॉरी मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन के केंद्र बिंदु है। ऑप्शन में दिया गया सैफर, हैटफील्ड, ड्राइवर, लाइडेल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ड्राइवर की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है? तो दोस्तों बताना कि प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए जो है विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है। ऑप्शन में दिया गया सत्ताधारी नेतृत्व, प्रजातांत्रिक नेतृत्व, हस्तक्षेपी नेतृत्व, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा प्रजातांत्रिक नेतृत्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, छऊ बिहार के अतिरिक्त किस राज्य की भी लोक नृत्य है? तो दोस्तों छऊ जो है बिहार के अतिरिक्त किस राज्य का भी लोक नृत्य है? ऑप्शन में दिया गया पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ए हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, कर्क रेखा किस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है? तो दोस्तों बताना कि कर्क रेखा किस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा बिहार, ठीक है, बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो भारत में हरित क्रांति के जनक जो है कौन थे? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन थे, ठीक है। और दोस्तों श्वेत क्रांति का जनक जो है वर्गीज कुरियन थे, तो ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।